Hello everybody, my name is ashwanisharma और ये आपका आज टास्क फाइव है। आज की इस वीडियो में आपके टास्क फाइव के बारे में डिस्कस करेंगे और दूसरे नंबर पे आपकी जो क्वेरीज थी उनको, उनके बारे में बात करेंगे। तो आपका आज के टास्क में जो चैम्पियंस हैं उनको सीमेंट कंप्लीट करना है। अगर आप पहली बारी भी पढ़ने जा रहे हो इसको तो हार्डली ट्वेंटी सिक्स पेजेस आपको मिलेंगे, उनको आपको पढ़ना है। अपने दिमाग से आपको ये निकाल देना है कि सीमेंट पढ़ने में तीन चार दिन लग जाते हैं, एक दिन में कैसे कंप्लीट होगा। आपका आज का टास्क ये होगा कि या तो आपके पास कोई नोट्स होंगे उनसे आप पढ़ सकते हो, या फिर जसपाल सर के नोट्स मैंने अपलोड कर दिए हैं, या तो THE CIVIL BANDA Telegram channel पे मिल जाएंगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएंगे, या फिर पिन कमेंट में मिल जाएंगे इसी वीडियो के। वहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर लेना। और ये छब्बीस पेज आपको सीमेंट के एटलीस्ट देखो, चीज़ें मे बी फैक्ट जो होंगे वो एक बार में याद नहीं होंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करनी है आपको। अगर कॉन्सेप्ट कोई समझ में ना आए तो डायरेक्टली उसको यूट्यूब पे सर्च कर लेना। इवन जसपाल सर की जो बीएमसी की वीडियोज़ हैं वो भी अवेलेबल हैं यूट्यूब के ऊपर, तो वहाँ से भी आप देख सकते हो। लेकिन आज का आपका एम ये होना चाहिए सुबह से शाम तक पूरा लगा के कि आप सीमेंट किसी तरह ख़त्म कर लो। अगर दिमाग में ये चीज़ रखोगे कि चार पाँच दिन में ही ख़त्म होगा तो वो चार पाँच दिन से ज़्यादा में ही ख़त्म होगा। अगर सोचोगे कि आज ही ख़त्म करना है तो आज भी ख़त्म हो जाएगा। आपके पास इतना टाइम नहीं है, लेकिन हाँ एक दिन सफिशेंट है इस चैप्टर को ख़त्म करने के लिए। तो सीमेंट आज आपको पढ़ना है, छब्बीस पेज कंप्लीट करने हैं। बस इतना याद रखना कि फैक्ट्स ना भी याद हो लेकिन सारे कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करनी है आपको, ठीक है। तो ये है चैम्पियंस का वर्क जो अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं। दूसरा जो लेजेंड्स हैं उनको सीमेंट फिर से पढ़ना है, ताकि उनकी जो नॉलेज में कुछ वॉइड्स रह गए हैं जिसकी वजह से उनका लेवल नहीं बढ़ पा रहा है, उनको सीमेंट को बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसके अलावा टेक्निकल बूम करना है आपको, स्ट्रक्चर एनालिसिस का और सर्वे का। कौन सी किताब से करना है, अगर आप SSC JE या फिर किसी जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो तो YCT AE और SSC JE PYQ। अगर आप ESE की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ESE और YCT AE। GATE के अभी के लिए छोड़ देना क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट है GATE के क्वेश्चन, कुछ नहीं इंपॉर्टेंट है ESE के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि कैलकुलेटर अलाउड होता है GATE में, ESE में नहीं होता। तो ये लिस्ट देख लेना, इसके हिसाब से आपको टेक्निकल बूम करना है। करना कैसे होता है, जैसे सर्वे हुआ, आपने YCT AE की किताब उठाई, अब YCT AE की किताब उठाने के बाद सर्वे के आप पहले चैप्टर पे गए, वहाँ से आपने उसके दस क्वेश्चन कर लिए। सेकंड चैप्टर गए, गए वहाँ पे आपने उसके दस क्वेश्चन किए। दस क्वेश्चन करने का तरीका क्या होगा, पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करोगे, दसवें क्वेश्चन तक पहुँचोगे। जो चीज़ आपको आती चली जाएगी उसको करते जाना है, जो नहीं आएगी अगर फैक्ट हुआ कॉपी में लिख लेना है, अगर फैक्ट नहीं कॉन्सेप्ट हुआ उसको समझ लेना है। और ऐसा नहीं करना है कि मान लो तीसरे क्वेश्चन में आपको फंस गए आप और आपको वो कॉन्सेप्ट नहीं आता और वो कॉन्सेप्ट सीखने में ही आपने एक घंटा लगा दिया। अगर समझने में पाँच से दस या पंद्रह मिनट लग रहे हैं तो उसको तभी समझ लो। अगर लग रहा है कि हाँ इसमें टाइम लगेगा, बिल्कुल फ्रेश कॉन्सेप्ट है, तो उसको स्टार मार्क कर लो और अपनी विश लिस्ट डेली की होनी चाहिए आपकी, उसमें वो पॉइंट लिख लो कि ये मुझे टॉपिक सीखना है सर्वे का, लेवलिंग मुझे सीखना है, लेवलिंग का आपको राइज एंड फॉल मुझे सीखना है, तो इसको अलग से नोट डाउन करो और जब ये आप कंप्लीट कर लो उसके बाद अलग से उसको एक घंटा दे के, आधा घंटा दे के तब सीखो। बीच में सीखोगे तो सर्वे के बाकी के चैप्टर आपके रह जाएंगे कंप्लीट होने से। तो ऐसे ही second chapter, third chapter, fourth chapter, ऐसे सर्वे को पूरा कंप्लीट करो। सिमिलरली स्ट्रक्चर एनालिसिस को भी इस तरह से कंप्लीट करो। इसे कहते हैं हम टेक्निकल बूम। तो लेजेंड्स को ये काम भी करना है और ये भी। लेजेंड्स वो हैं जो एक बार ही एग्जाम्स लिख चुके हैं, एक बार सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, बस थोड़ा सा बचा है उनका सिलेक्शन का, तो उनको इस तरह से करना है। ठीक है, तो ये हुआ आपका आज का टास्क। जो बच्चे SSC JE की प्रिपरेशन कर रहे हैं 2024 के लिए, उनके लिए Reasoning का टास्क क्या है, सिटिंग अरेंजमेंट और डायरेक्शन। आज इन दोनों टॉपिक्स की आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, पंद्रह पंद्रह मिनट दे सकते हो आप इनको। इवन सिटिंग अरेंजमेंट को थोड़ा सा ज़्यादा दे सकते हो, डायरेक्शन के क्वेश्चन हो जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि अगर कोई टॉपिक बहुत ईजी है और आपने बिल्कुल उसको छोड़ दिया तो सिली मिस्टेक्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो एटलीस्ट कम दो उसको टाइम, लेकिन टाइम मिलना चाहिए, हर एक टॉपिक को टाइम मिलना चाहिए, भले ही वो ईजी भी है, नहीं तो सिली मिस्टेक्स के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। तो Reasoning में आप थर्टी मिनट से फोर्टी फाइव मिनट्स दोगे और ये दोनों टॉपिक को करोगे। कहाँ से करोगे इसको, या तो डायरेक्टली इसको गूगल पे सर्च कर लेना, वहाँ पे बहुत सारे वेबसाइट खुल के आ जाएंगे जिसके अंदर आप यहाँ से जो क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस कर सकते हो, या फिर यहाँ पर मैंने सभी बुक्स अपलोड कर दी है पीडीएफ की फॉर्म में, आप वहाँ से भी सर्च कर सकते हो। पिनेकल की बुक मैंने अपलोड कर दी है, वहाँ से भी आप देख सकते हो। सिमिलरली Aptitude में जिनके एग्ज़ाम के पैटर्न में Aptitude भी है, उनको एवरेज एंड प्रॉब्लम, एवरेज के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं और प्रॉब्लम ऑन एजिस, एजिस की जो प्रॉब्लम होती है उनको प्रैक्टिस करना है। ये भी आप आधे घंटे से पैंतालीस मिनट दे सकते हो। बाकी मेन का मेन टाइम आपका आपके कोर पे जाना चाहिए, टेक्निकल पे जाना चाहिए। तो ये आपका आज का टास्क था। अब चलते हैं क्वेरीज़ के ऊपर। पहली क्वेरीज है एस के गुनावत सेवेंटी नाइन की। सर मैंने एसएससी के लिए कभी कोचिंग नहीं की और मैंने DGP 2.0 फॉलो किया लास्ट थ्री मंथ मंथ का, और एसएससी का फर्स्ट एग्ज़ाम दिया तो मेरे सेवेंटी मार्क्स आए। ठीक है सर, आप मुझे प्लीज़ ये बता दीजिए क्या मैं आपको फॉलो करूं या मुझे कोचिंग की ज़रूरत पड़ेगी? कोचिंग के लिए मेरा टेक ये है कि अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं तो आपको डेफिनेटली कोचिंग लेनी ही चाहिए, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आप खुद से भी समझ सकते हो, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन वो बहुत कम टाइम में, एक एक फ़िक्स टाइम में फ़िक्स टाइम में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करा देंगे। प्लस जो कॉन्सेप्ट आपको खुद से समझने थे वो आपको समझा देंगे। आपको सिर्फ आ, मतलब परोसी हुई चीज़ मिल जाएगी, आपको बस उठा के चीज़ें खानी है। सिंपल सी बात, स्पून फीडिंग जिसको कहते हैं। तो अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं, आपके पास पैसे हैं, तो आप कोचिंग ज़रूर ले लो। मैं रिकमेंड करता हूँ कुछ कोचिंग्स के नाम, जैसे आई ई एस मास्टर, टेक्निकल के लिए, सिविल के लिए बहुत अच्छी कोचिंग है, लेकिन बहुत महंगी है। अनअकैडमी, अनअकैडमी में जसपाल सर का कोर्स है। अनअकैडमी की एक बात अच्छी है कि फ्लेक्सिबल वे में आप चीज़ें कर सकते हो कि एक महीने का, दो महीने का इस तरह से कोर्स ले सकते हो। वो भी उतना महंगा नहीं है जितना आई एस मास्टर है। इन दोनों को मैं रिकमेंड करता हूँ। बाकी अल्टीमेटली चीज़ें इस तरह से होती हैं कि आपने कोई डेमो क्लास देखी, किसी टीचर का आपको बहुत अच्छा लग गया पढ़ाया हुआ, भले ही वो बहुत छोटे लेवल पे पढ़ाते हैं, तो वो आपके लिए बेस्ट है। ऐसा नहीं होगा जैसे जसपाल सर हैं, वो अगर मान लो इतना पढ़ा देंगे तो जो दूसरे यूट्यूब वाले टीचर्स होते हैं वो आपको थोड़ा कम पढ़ा देंगे, ठीक है, लेकिन इतना आपका काम चल जाएगा। बाकी यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में थोड़ी सी मेहनत करोगे तो हो जाएगा। तो रिसोर्सेज़ की अगर कोई कमी नहीं है तो बेस्ट कोचिंग अपनाए, मतलब अपनाओ और उसके बाद उसका करिकुलम हंड्रेड परसेंट फॉलो करो। ये जो DGP प्रोग्राम है मुझे चलाने की इसलिए ज़रूरत पड़ गई है क्योंकि पहला, लोगों के पास रिसोर्सेज नहीं है, दूसरा, कोचिंग करने के बाद भी सिलेक्शन नहीं निकल रहे हैं। तो अब ये नहीं कि कोचिंग की दिक्कत है, कोचिंग की गलती है यहाँ पे कि कोचिंग के बाद सिलेक्शन नहीं निकले। कोचिंग के साथ साथ आप डिसिप्लिन वे में पढ़ाई नहीं करी आपने, कोचिंग में पढ़ा दिया आपको लेकिन आपने प्रैक्टिस नहीं की, डेडिकेटेड वे में परसिस्टेंस नहीं दिखाई आपने, परसिवरेंस नहीं दिखाया, हर दिन पढ़ाई नहीं करी, इसकी वजह से सिलेक्शन नहीं हुआ। सेल्फ स्टडी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिना कोचिंग के सिलेक्शन हो सकता है लेकिन बिना सेल्फ स्टडी के सिलेक्शन नहीं होता। तो कोचिंग आपको एक राह दिखा सकती है, आपका आसा, काम थोड़ा आसान कर सकती है, लेकिन अल्टीमेटली सेल्फ स्टडी से ही सिलेक्शन होता है। मैं अपना एग्जांपल दूँ, मैंने मेडिसी से कोचिंग की थी। मैं उतना प्रीफर नहीं करता हूँ मेडिसी से कोचिंग करने के लिए किसी को, क्योंकि मेरा कोई इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा था मेडिसी से, लेकिन पढ़ाया उन्होंने अच्छा था, ऐसी बात नहीं है, मतलब मेरे अंदर ही कुछ कमी रही होगी। उसके बाद जो GATE का एग्ज़ाम मैंने दिया था कोचिंग करने के बाद, शायद जस्ट क्वालिफाई मेरा हुआ था, शायद पच्चीस छब्बीस सत्ताईस शायद इतने नंबर आए होंगे, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। ये कोचिंग करने के बाद की बात है क्योंकि सेल्फ स्टडी उतनी अच्छे से नहीं की, लेकिन जब सेल्फ स्टडी खुद से की, खुद से पढ़ना स्टार्ट किया तो छः सौ सत्ताईस रैंक भी आई है। अभी इतने सारे एग्ज़ाम क्लियर कर चुका हूँ बैक टू बैक। वो सब पॉसिबल हो पाया क्योंकि कंसिस्टेंट स्टडी की है। आप लोगों को गाइडेंस करते हुए आपको जो मैं चीज़ें बताता हूँ पढ़ने के लिए वो खुद से भी पढ़ा है मैंने, तब जाके इतने सारे सिलेक्शन हुए हैं मेरे। तो सेल्फ स्टडी तो करना बहुत ज़रूरी है। फिर से आपके सवाल पे आ जाते हैं, क्या कोचिंग करनी ज़रूरी है? अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं तो साम दाम दंड भेद जितनी चीज़ें लगा सकते हो अपने सिलेक्शन के लिए, जितना जल्दी ले सकते हो सिलेक्शन उतना जल्दी ले लो। ऐसा नहीं है कि कोई एक फेयर कंपटीशन है यहाँ पे कि हाँ मैं तो कोई रिसोर्सेज का बिना यूज़ किए हुए सिलेक्शन लूँगा, नहीं। अगर रिसोर्सेज हैं तो ले लो, जिसके पास रिसोर्सेज नहीं है वो उसकी दिक्कत है, लेकिन उसके लिए भी आजकल हर एक चीज़ अवेलेबल हो गई है। यूट्यूब पे इतने टीचर्स आ गए हैं, फ्री में पढ़ाते हैं, फ्री में गाइडेंस देते हैं, मैं भी फ्री में गाइडेंस दे रहा हूँ आपको, और मतलब हर एक चीज़ अवेलेबल है, सारे नोट्स आपको फ्री में प्रोवाइड करा दिए है, तो रिसोर्सेज की तो उतनी कमी नहीं रही है। बस अब आपके ऊपर है कि आपको कैसे समझ में आता है, आप कैसे पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये फॉलो कर लो तब भी सिलेक्शन हो जाएगा, कोचिंग करोगे तो थोड़ा जल्दी सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर मैं सेल्फ स्टडी कैसे करते हैं, डेली कैसे पढ़ते हैं, यही मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मधुकांत का कि भैया non technical part mechanical civil दोनों के लिए कॉमन टास्क दीजिए।
नॉन टेक्निकल का तो Reasoning और Aptitude दोनों के मैं सेम टास्क दे रहा हूँ, वो कॉमन टास्क है। Reasoning आपका SSC JE के लिए और Aptitude जो भी आपके एग्जाम में Aptitude आएगा उसका भी मैं टास्क दे रहा हूँ। GK के मैंने के लिए मैंने आपको पहले ही बता दिया। अल्टीमेटली ये नहीं है चीज़ कि GK आप मतलब हिस्ट्री शुरू करो और एक एक चीज़ उसकी पढ़ लो। इम्पोर्टेंट, क्योंकि आप टेक्निकल बैकग्राउंड के हो, इम्पोर्टेंट क्या है, आपने हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी हर दिन आपने थर्टी मिनट दे दिया हिस्ट्री को, जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो रहा है तब भी हिस्ट्री के लगभग क्वेश्चंस आपके बन जाएंगे। जो क्वेश्चन आपके नहीं बनेंगे वो किसी के भी नहीं बनेंगे, क्योंकि इतनी डेप्थ से पूछा गया क्वेश्चन नॉर्मली टेक्निकल बैकग्राउंड वाला नहीं बना सकता। ठीक है, तो इस चीज़ को, इस अप्रोच का इस्तेमाल करोगे तो बहुत फ़ायदे में रहोगे। मैं आपको एक चीज़ बता चुका हूँ कि सौरभ कुमार पांडे सर के नोट्स अपलोड कर दिए हैं। आपको लूसेंट की किताब से आप आज तक पढ़-, पढ़ते हुए आए हो, या फिर आप कोई एक्स वाई जेड किसी भी टीचर से पढ़ते हुए आए हो, चाहे तो उसके नोट्स, चाहे उसकी को-, चाहे तो उसकी वीडियोस, जो भी आप फॉलो करते हो उसी को फॉलो करो। मेरे कहने पे ऐसा नहीं कि आप नोट्स चेंज कर दो अपने, मैंने बस एक रेफरेंस दिया है जिससे मैंने पढ़ा है। अगर आपके पास कोई नोट्स नहीं है तो इनको रेफ़र कर सकते हो, ये पसंद ना आए तो दूसरे नोट्स फॉलो कर सकते हो। एक बार टेस्ट कर लो, जो चीज़ पसंद आ जाए फिर उस पर स्टिक रहो। और करना क्या है, तो जीएस के लिए मेरी एडवाइस आपको ये रहेगी, पहले एक बार डिसाइड कर लो कि आपको यूट्यूब की किसी वीडियो से पढ़ना है, किसी कोर्स से पढ़ना है या फिर नोट से पढ़ना है। नोट से पढ़ोगे सबसे ज़्यादा फ़ायदे में रहोगे, क्योंकि आपको सिविल सर्विसेज तो क्रैक नहीं करना है, या फिर आपका कोई नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड नहीं है, ना ही आपको नॉन टेक्निकल एग्ज़ाम देना है। अगर आपको सिर्फ टेक्निकल के लिए एक छोटा सा पार्ट है आपका जीएस वाला पार्ट, उसको आपको क्लियर करना है, तो मेरे हिसाब से नोट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत जल्दी चीज़ें कवर हो जाएंगी। बाकी नोट्स डायरेक्टली समझ नहीं आते हैं तो कोई वीडियो कोर्स देख लो, ठीक है, या यूट्यूब की वीडियोस देख लो, एक बार डिसाइड कर लो। जब पहली बारी आपकी डिसाइड हो जाए चीज़ें, बस उसके बाद आपको क्या करना है, हिस्ट्री का डिसाइड कर लिया आपने, पॉलिटी डिसाइड कर लिया, ज्योग्राफी डिसाइड कर लिया, पहले इन तीनों पे स्टिक रहो। डेली आधा आधा घंटा, या फिर अगर आप नोट्स पढ़ रहे हो डेली एक पेज, एक पेज, एक पेज, तीनों के एक एक पेज पढ़ो तीस दिन। एक पेज मतलब ये और ये मिला के एक पेज, एक पेज पढ़ो, तीस दिन में ही आपको महसूस हो जाएगा कि कितनी चीज़ें कवर हो गई। और बहुत कम पढ़ोगे एक दिन में चीज़ें तो ग्रेस भी कर पाओगे, डाइजेस्ट भी कर पाओगे अच्छे से। ऐसा नहीं होगा कि तीस दिन बाद कि आप बिल्कुल कोरे हो और आपको कुछ आता ही नहीं है। एटलीस्ट ये कॉन्फिडेंस आना स्टार्ट होगा कि जितना हम सोचते हैं जीएस को ख़तरनाक उतनी नहीं है, बस हमने टाइम नहीं दिया था। ठीक है, तो Reasoning, Aptitude, GK मैंने बता दिया है नॉन टेक्निकल के लिए।
और लगभग यही चीज़ें आती हैं। रही बात हिंदी और इंग्लिश की, सेम टू सेम यही चीज़ है। इनके लिए आप क्या कर सकते हो, जैसे हिंदी है तो हिंदी में अलग से पूरा सिलेबस दिया होता है कि पर्यायवाची, मुहावरे, उपसर्ग, प्रत्यय, ठीक है, स्वर, व्यंजन, इन सब के बारे में, वर्तनी, अशुद्धि, संशोधन, ये सब चीज़ें होती हैं। तो इन सबको डेली दो दो टॉपिक ले लो। अब मैं हर एक चीज़ के टॉपिक नहीं दे पाऊँगा क्योंकि मेरे पास भी बहुत कम टाइम होता है, लिमिटेड टाइम होता है। यहाँ पे मैं वीडियोस बना देता हूँ आप लोगों के लिए, तो पर्सनल टाइम में से निकाल के मैं आपको आपके लिए लाता हूँ ये वीडियोस। तो ये टॉपिक्स आप खुद से डिसाइड करो, दो दो टॉपिक ले लो और बस उतना पढ़ो। ऐसा नहीं कि पर्यायवाची पूरा शुरू किया और ख़त्म कर दिया, एक भी याद नहीं रहेगा आपको। आपको क्या करना है कि जैसे पर्यायवाची मुहावरे आपने ऐड किए तो पंद्रह पंद्रह मिनट दोनों चीज़ें पढ़ लो और लिख लिख के पढ़ो उन चीज़ों को। लिखने से थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा लेकिन रिटेन रहना भी ज़रूरी है। ऐसे ही इंग्लिश है, इंग्लिश के भी सब टॉपिक लिख लो और दो दो टॉपिक चूज़ करो और डेली उनको आधा आधा घंटा पढ़ लो। यही है, यही है तरीका। इंग्लिश पूरी ख़त्म करने चलोगे नहीं हो पाएगा, एंग्जाइटी और बढ़ जाएगी। आपको क्या करना है, बस हर दिन पढ़ना है और इस तरह से डिसाइड करके पढ़ना है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आलोकनाथ अनी का कि sir if it's possible ESC के लिए भी नॉन टेक के लिए डेली टास्क इंक्लूड कर दीजिए। ESC non tech, ESC non tech थोड़ा सा मेरे लिए टीडियस हो जाएगा क्योंकि ये मैं बता रहा हूँ इसमें भी काफ़ी टाइम लग जाता है सारी चीज़ें सर्च करने में और एक स्केड्यूल बनाने में। कोशिश करूँगा मैं अगर कर पाया तो, लेकिन अभी के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, अगर ESC के नॉन टेक के मैंने आपको 10 के 10 तो नहीं, नौ सब्जेक्ट के नोट्स दे दिए हैं करंट अफेयर छोड़ के। आपको बस डेली बेसिस पे उनको थोड़ा थोड़ा पढ़ना है। मैथ और एप्टीट्यूड ये तो डेली पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है, एटलीस्ट आधा आधा घंटा पैंतालीस पैंतालीस मिनट तो पढ़ना पड़ेगा। बाकी जो बाकी सब सब्जेक्ट हैं, जैसे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट हो गया, एथिक्स हो गया, सबको थोड़ा थोड़ा देख लोगे नोट्स से। सिर्फ जो नोट्स आपको प्रोवाइड कराए हैं उनको भी करके चले जाओगे तब भी आपके 75 प्लस मार्क्स आ जाएंगे बड़े आराम से। और इसके साथ साथ आपको क्या करना है कि या तो आप टेस्ट सीरीज़ देख लो, कोई टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज़, या फिर मेड ईजी या फिर आई एस मास्टर की एक ऑब्जेक्टिव बुक आती है, उसको ख़रीद लो। और जब आप ये चैप्टर पढ़ लो उसके बाद कोशिश करो कि वो क्वेश्चन आपसे सोल्व हो रहे हैं क्या। फैक्चुअल क्वेश्चन ना भी हो तब भी चलेगा, लेकिन जो समझ वाले क्वेश्चन है, ये जो आपने चैप्टर पढ़ के समझ डेवलप की है, उस टाइप के क्वेश्चन आपके सोल्व होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको क्वेश्चन के आंसर याद होने चाहिए, आपको बस एक समझ होनी चाहिए कि क्वेश्चन कैसे सोल्व होंगे। वहाँ पे फैक्चुअल डेटा वाले क्वेश्चन नहीं आएंगे, समझ वाले क्वेश्चन आएंगे कि आपने बेसिक कॉन्सेप्ट समझाया है क्या, एथिक्स को समझाया है क्या, उसके बाद उसको आप अप्लाई कर पा रहे हो क्या। यही है तरीका नॉन टेक वाले पार्ट में मार्क्स गेन करने का। बाकी मैथ और एप्टीट्यूड ये तो डायरेक्टली क्वेश्चंस आपको पता है किस टाइप के आते हैं इसके अंदर क्वेश्चन, इनको तो आपको अच्छे से पढ़ना ही पड़ेगा। आगे चलते हैं।
नितिन कुमार का डाउट है कि sir please upload Saurabh Pandey sir GS notes in Hindi please. शायद सौरभ पांडे सर के तो नोट्स नहीं है और मैं अपलोड कर चुका हूँ। ऐसा करता हूँ मैं अलग से उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि शायद आपको मिल नहीं पाए होंगे वो नोट्स मैंने अपलोड किए हुए हैं। अलग से मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा हिंदी जीएस नोट्स करके, आप उनसे पढ़ लेना। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूज़र एफ ई का कि सर Aptitude कहाँ से करूँ, प्लीज़ रिप्लाई। आपके पास कोई भी नोट्स हो या फिर कोई भी बुक हो उससे कर सकते हो। अगर कोई नहीं है तो मैं ये भी मैंने अपलोड की हुई है वैसे। चलो मैं एक तो जीएस के हिंदी के नोट्स और Aptitude, इनको मैं अलग से लिंक बना के अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप देख लेना। कहाँ से मिलेंगे नोट्स मैंने आप बता दिया आपको, तीन जगह से मिलेंगे। टेलीग्राम चैनल THE CIVIL BANDA, इसी वीडियो के पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, तीनों जगह से आप ले सकते हो आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभिषेक कुमार का कि भाई मैं बीआरओ की ट्रेनिंग कर रहा हूँ, गुड, और कोई और एग्ज़ाम क्रैक करना है मुझे, HPSC AE के लिए कन्वेंशनल मैनेज के लिए बताइए। कल मैंने HPSC की पूरी स्ट्रेटजी आपको बताई है, आप उसको फॉलो कर सकते हो। कन्वेंशनल के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा ध्यान आपको देना पड़ेगा, क्योंकि प्री के एक महीने बाद ही लगभग मेंस करवा देते हैं ये लोग, तो प्री और मेंस के बीच में तो टाइम नहीं मिलेगा। आपको क्या करना है फिर से मैं बता देता हूँ कि प्री के साथ साथ मेंस की भी तैयारी स्टार्ट कर देनी है पहले से ही। मतलब अभी से अगर आप प्री की तैयारी कर रहे हो तो आपको मेंस की भी आज से ही स्टार्ट करनी पड़ेगी। आप एक बार बस PYQ देख लेना, PYQ देखने के बाद उसके जो क्वेश्चन टाइप है वो देख लेना, और उसी टाइप के पहले तो उन दोनों पेपर्स को ही, एक तो सिविल सर्विसेज का आपके पास ऑप्शनल के दो पेपर आएंगे वो, और जो अभी जिला पंचायत वाला हुआ है वो, उनके आंसर, इनके क्वेश्चन देखना, और उसके बाद उनके क्वेश्चन तो एटलीस्ट वो तो सीख लेना। उसके बाद उसी तर्ज पे जो आपको अलग से न्यूमेरिकल्स देखने को मिल रहे हैं आपके नोट्स में, जो नोट्स में आपके न्यूमेरिकल्स हैं उनको सोल्व करना, और ESE के कन्वेंशनल के PYQ वो सोल्व करने हैं। बस ध्यान रहे कि स्टार्टिंग में पहली गो में आपको वो क्वेश्चन करने हैं जो आपको लग रहा है कि सॉल्वेबल है। जैसे कॉलम का अगर आप लेसिंग स्टार्टिंग से करने स्टार्ट कर दो उसको, कोई फ़ायदा नहीं है अभी कि लेसिंग पहली बारी में करो या बैटिंग डिज़ाइन पहली बारी में करो या फिर रिटेनिंग वॉल पहली बारी में डिज़ाइन करो। पहली बारी में क्या है कि बीम स्लैब ये डिज़ाइन करना सीख लो, ठीक है। नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें करते चलो, कनेक्शन पहली बारी में सीख लो। जब पहली बारी में एक बेसिक चीज़ें करते हुए चलोगे, उसके बाद सेकंड बारी में आओगे तो फिर वो वाले क्वेश्चन करोगे जो लगता है कि एक नॉर्मल स्टूडेंट सिर्फ पहली बारी में पढ़ के नहीं कर सकता, तब उस टाइप, तब उस तरफ मेहनत करो। तो पहली बारी में नॉर्मल चीज़ें करते हुए चलनी है जो आपको लग रहा है कि पहली बारी में हो जाएंगे। जैसे बीम डिज़ाइन सिंगली रीइंफोर्स आप आराम से कर पा रहे हो, पहले उसको सीख लो। डबली रीइंफोर्स पहली बारी में नहीं सीख रहे हो पा रहे हो तो अगली बारी में आते हुए करना उसे। फुटिंग डिज़ाइन पहली बारी में सीख लिया, ठीक है, तीनों आपने पंचिंग शेयर, नॉर्मल शेयर और आपने बेंडिंग मोमेंट के लिए डिज़ाइन करना सीख लिया, लेकिन रिटेनिंग वॉल आप पहली बारी में नहीं सीख पा रहे तो छोड़ो उसको पहली बारी में, आगे बढ़ो, ठीक है। इस तरह से चीज़ें, इस तरह से अप्रोच आपको रखनी पड़ेगी। जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि पहली बात तो नोट्स में जो क्वेश्चन है, दूसरा जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि हाँ पहली बारी में आप सीख सकते हो, ठीक है, बस थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, वो पहली बारी में सीखो। वो जब पूरे कंप्लीट हो जाए तो वापस से आके थोड़े टफ क्वेश्चन करो, और आपका जो बेस रहेगा वो ई एस सी के पी वाई क्यू ही रहेंगे कन्वेंशनल के। नेक्स्ट क्वेश्चन है रवि कुमार मीना का कि sir G K Hindi notes new notes provide please sir. मैं करवा दूंगा प्रोवाइड, देखता हूँ मैं इसके बारे में आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है Charles Babbage of J K S S B का कि सर आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, दिल से थैंक यू सर। अभी भी J K double S B J E की document verification list out and I am selected as junior engineer, congratulations sir. आपको फॉलो करता हूँ और टेस्ट सीरीज़ का एनालिसिस करना सब कुछ आपसे ही सीखा है, दिल से thank you, thank you so much इतने अप्रिशिएशन के लिए। और आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेट्स कि आपने अपनी मेहनत से ये सब पाया है। मैंने सिर्फ गाइडेंस की है, दी है, गाइडेंस मैं सभी को दे रहा हूँ, लेकिन इस गाइडेंस को यूज़ करके जो आपने अपना हार्डवर्क दिखाया, जिससे आपने चीज़ें हासिल की है, ये सारा श्रेय ये आपको ही जाता है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस आपको और आपकी फैमिली को, और लाइफ में और तरक्की आप करो, मेरी यही आशा है आपसे। तो चलो आज इतनी ही क्वेरीज रखते हैं, बाकी ऑल द बेस्ट आप सभी को आपके टास्क फाइव के लिए। बहुत अच्छे से कंप्लीट करना, डेली इस तरह से टास्क करते रहोगे तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। So that's all for this video, thank you.